Hello and welcome back to our channel fake blogger VJ and मैं हूं विश्वजीत। I hope कि आपने इस video को देखने से पहले इस सीरीज़ के पिछले 5 पार्ट्स देख लिए होंगे जो कि बेस्ड है हमारी leh ladakh की मई 2019 ट्रिप के ऊपर। तो दाएं बाएं की बातें बंद करके सीधा कूदते हैं मुद्दे पर, जो कि है budget and planning of Leh Ladakh. तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस video के इन्फॉर्मेशन को मैंने 6 Sections में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें पहला सेक्शन है जिसमें मैं बताऊंगा कि इस ट्रिप की planning कैसे करनी है, इस ट्रिप की आइटनरी कैसे plan करनी है उन 5 दिनों के लिए जो हमारे ट्रिप के 5 दिन हैं। इसके बाद सेकंड सेक्शन आता है जिसमें हम उन एक्सपेंसेस की बात करेंगे जो कि हमें जाने से पहले करने हैं, जैसे कि जिसमें कवर होगा flights, होटल्स एंड सबसे इंपॉर्टेंट permit. तीसरा सेक्शन में हम बात करेंगे हमारे फूड एक्सपेंसेस के बारे में। उन 5 दिनों में हमारे फूड के क्या एक्सपेंसेस हैं और उसको किस तरह काटा जा सकता है, किस तरह कम से कम में अच्छे से अच्छा खाया जा सकता है, वो बताऊंगा मैं आपको। चौथा सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है वो है bikes एंड फ्यूल। तो इसमें मैं बताऊंगा आपको मैंने bikes कहाँ से ली, bikes का रेंट कितना था, आप किस तरह से पैसे बचा सकते हैं, कितने का फ्यूल कितने का उसमें लगेगा और फ्यूल स्टेशन हैं कहाँ कहाँ। पांचवा पार्ट जो हमारा है उसमें मैं बात करूंगा Other Expenses के बारे में। Other Expenses में आ सकता है टैक्सी के खर्चे, जहाँ जहाँ पर एंट्री फीस लगी तो उसके एंट्री फी कितनी है, तो वो सारे अदर Expenses जो है वो मैं आपको बताऊंगा। फिर आखिरी पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको इस ट्रिप में लेके जानी है और उसको किस तरह से मैनेज करना है कि आप एक लोग या दो लोग अगर जाते हैं बाइक में तो किस तरह मैनेज करके आप आराम से ये पूरा ट्रैवल कर सकते हैं 5 दिन। और मैं आपको इस सेक्शन बताऊंगा वहाँ के मोबाइल नेटवर्क्स के बारे में। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो भी मैं बता रहा हूँ वो मेरे खुद के एक्सपीरियंस हैं और एक्सपीरियंस सबके हो सकते हैं डिफरेंट। तो अगर किसी को लगता है कि मैं किसी सेक्शन में कुछ ज़्यादा ही गलत बोल रहा हूँ, किसी बात पर आपको यकीन नहीं हो रहा है, तो उसको आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं उसमें ज़रूर उसको एड्रेस करूँगा जिससे कि उससे हेल्प मिले मेरे व्यूअर्स को और मुझे मेरी अगली ट्रिप के लिए। और एक और बात है जो कि मैं इससे पहले कि एक्सपेंसेस बताना शुरू करूँ, आप ये चीज़ जान लीजिए, ये जो मैं एक्सपेंसेस बता रहा हूँ, मैं गया था मई के मंथ में और ये जो एक्सपेंसेस है वो परफेक्टली फिट बैठते हैं मई के मंथ में। और इसमें बात होगी कुछ ट्रैवल हैक्स की। ट्रैवल हैक्स मतलब कि किस तरह से flights में या किस जगह आप पैसे बचा सकते हैं। जो ट्रैवल हैक्स होते हैं उनकी श्योरिटी 100% हमेशा नहीं होती है, तो उसके लिए आपको काफ़ी अलर्ट रहना होता है, ट्रैक करनी होती हैं चीज़ें, तो वो आप एक बार देख लीजिएगा। उसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगाना पड़ेगा, लेकिन थोड़े टाइम में आप अच्छा पैसा बचा सकते हैं। और मई के मंथ में ये फिट इसलिए होता है क्योंकि मई का मंथ जो होता है उस टाइम रोहतांग पास बंद होता है, सिर्फ श्रीनगर का रास्ता खुला होता है। श्रीनगर का रास्ता खुला होता है इसका मतलब leh ladakh में भी घूमने का सीजन शुरू हो चुका होता है, लेकिन भीड़ इतनी नहीं होती क्योंकि रोहतांग बंद होता है। तो इस वजह से हम बार्गेनिंग अच्छी कर सकते हैं। जून के टाइम में सब चीज़ें ओपन हो जाती हैं, ईजिली सब लोग पहुँच रहे होते हैं, भीड़ अच्छी होती है, बिजनेस अच्छा चल रहा होता है उनको, तो बार्गेनिंग का स्कोप होता है कम। तो मई के मंथ में आप बार्गेनिंग कर सकते हैं। और अगर आप जून में या जून के आगे जाते हैं तो स्पेशली जून थोड़ा सा कॉस्टली होता है। बाकी जुलाई अगस्त में भी आप वही चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं जो कि मई में अप्लाई हो रही हैं। और ये चीज़ और याद रखने वाली है कि जो भी एक्सपेंसेस हैं वो हर चीज़ है डबल शेयरिंग बेसिस पर, रूम डबल शेयरिंग बेसिस और बाइक पे भी 2 लोग हैं। तो पहले बात कर लेते हैं सेक्शन 1 के बारे में जो कि है Itinerary planning.
और इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा क्योंकि आगे के जो भी एक्सपेंसेस हैं वो इसी पे बेस्ड हैं, इसी आइटनरी पे बेस्ड हैं, सारे खर्चे इसी पे बेस्ड हैं, सारे होटल्स इसी पे बेस्ड हैं। इसके अकॉर्डिंग मैं आपको आगे खर्चे बताऊंगा, तो ये सेक्शन थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो अगर आप इंटरनेट पर देखोगे कि उसको कैसे plan करना है तो एक चीज़ आपको हमेशा मिलेगी जो है कि AMS से बचने के लिए वहाँ क्या करना है। तो AMS से बचने के लिए ज़्यादातर लोगों की ये सजेशन है कि आप जिस दिन वहाँ पहुँचते हैं उस दिन पूरा रेस्ट करिए, अगले दिन leh का लोकल घूमिए, उसके बाद आप जाइए आगे हाइट्स पर। तो इस planning में मेरा स्पेशली एक दिन तो वेस्ट होता ही होता है, बाकी दूसरा दिन भी शायद वेस्ट हो जाता है लोकल घूमने के चक्कर में। और कुछ लोग कुछ ज़्यादा ही अवेयर होकर सीधे सीधे आपको बोल देते हैं कि 2 दिन आराम करिए, आप अपने होटल में सोइए आराम से, उसके बाद घूमना शुरू करिए। तो मेरे हिसाब से ये इंडिविजुअल्स पर डिपेंड करता है कि आपको कितना रेस्ट चाहिए। और दूसरी चीज़, अगर आप अपने साथ प्रॉपर मेडिसिन लेके जा रहे हैं तो आप वो लेके ईजिली आप leh का लोकल घूमना पहले दिन में शुरू कर सकते हैं। पर मेरा ऐसा कोई plan नहीं था कि मैं जाके वहाँ पर एक भी दिन वेस्ट करूँ, क्योंकि 5 दिन ऑलरेडी थोड़े कम ही हैं, तो 5 दिन में किस तरह plan करना है, ऑफिस की छुट्टियाँ इतनी नहीं मिलती हैं। तो मेरा ये था कि एक भी दिन वेस्ट ना करूँ, तो इसके लिए मैं लेके गया था मेडिसिन। वैसे मुझे हाइट्स पे इतनी दिक्कत होती नहीं है। तो मैंने डे 1 से ही अपना ट्रैवल शुरू किया। डे 1 में जाके पहले मैंने, जैसे ही मैं वहाँ पहुँचा हूँ leh में, मैंने सबसे पहले जाके अपने होटल पर चेक इन किया। चेक इन करने के बाद मैं निकला बाइक लेने के लिए, बाइक लिया, permit लिया, उसके बाद मैंने अपनी ट्रिप शुरू कर दी वहीं पर। क्योंकि मेरा पहला दिन था, मुझे ज़्यादा हाइट पर जाना नहीं था, तो मैंने डिसाइड किया कि उस दिन मैं जाऊंगा शांति स्तूपा और confluence of Indus and Zanskar, जो कि इंडस और ज़ंस्कार का संगम है। तो मैग्नेटिक हिल, शांति स्तूपा और संगम ऑफ इंडस एंड ज़ंस्कार आप इजीली डे 1 के लिए plan कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा किलोमीटर्स नहीं है। आप इजीली आधे घंटे या 40 मिनट में आप मैग्नेटिक हिल होते हुए कॉन्फ्लुएंस तक पहुंच सकते हो, फिर वापस आके आप शांति स्तूपा जा सकते हो। तो ये टोटल मैक्सिमम आपका 2 घंटे लेता है। 2 घंटे 3 घंटे आप आराम से टाइम स्पेंड करिए, क्योंकि आप सुबह पहुंच चुके हैं ऑलरेडी अपने होटल, आप थोड़ा सा रेस्ट कर चुके होंगे, थोड़ा सा खा पी चुके होंगे, तो आप इजीली ये 2-3 घंटे लगा के ये वाला plan आप डे 1 में एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जिसको कि leh लोकल में कंसिडर किया जाता है। उसके बाद आप शाम तक वापस आके leh का मेन मार्केट घूम सकते हैं। तो डे 1 में आपने कंप्लीट किया मैग्नेटिक हिल, शांति स्तूपा और confluence of Indus and Zanskar, और उसके बाद आपने रात में leh मार्केट घूमा। तो दूसरे दिन हम निकलेंगे हुंडर के लिए, जो कि नुब्रा वैली में आता है, और leh टू नुब्रा वैली का सफर हम तय करेंगे वाया खारदुंगला पास, जो कि वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड्स में माना जाता है। क्योंकि यहाँ की हाइट बहुत ज़्यादा है, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप डायमॉक्स जो मेडिसिन है, एक डायमॉक्स की गोली ज़रूर खा लें निकलने से पहले। ये ना हो कि आप वहाँ पहुँच के तबीयत खराब हो गई उसके बाद आप खा रहे हैं तो टाइम लगता है उसको वर्क करने में, तो उससे बेटर है कि आप निकलने से पहले खा लें, जैसे हमने भी खाया था। तो leh से हुंडर की जर्नी होती है 5-6 घंटे की। तो अगर आप पूरे पाँचों दिन में एक रूल फॉलो करोगे जल्दी उठ के निकलने का, क्योंकि जिससे आपको हड़बड़ी ना करनी पड़े रास्ते में और आपको बाइक तेज़ ना चलानी पड़े, तो आप सुबह जल्दी निकल के अगर आप 8 बजे भी नाश्ता करके यहाँ से निकलते हो तो आप ईजिली 1 या 2 बजे तक हुंडर पहुँच जाते हो। और आप इस ट्रिप में जो रास्ते में खारदुंगला पास पड़ता है वहाँ पर एंजॉय कर सकते हो, जहाँ पर सजेशन होता है कि 10 मिनट से ज़्यादा मत रुकिए क्योंकि हाइट बहुत है, ऑक्सीजन बहुत कम है वहाँ पर। और आप फिर खारदुंगला के आगे हुंडर के जस्ट पहले पड़ता है डिस्किट, तो आप डिस्किट मोनेस्ट्री जा सकते हो। डिस्किट मोनेस्ट्री में मैत्री बुद्धा का स्टैचू है, वहाँ जा सकते हो। ये सब एंजॉय करके भी आप ईजिली 2 बजे तक तो पहुँच ही जाओगे हुंडर।
और अगर 2 बजे तक नहीं भी पहुंचते हैं तो 3 बजे तक पहुंच जाएंगे आप। 3 बजे आराम से हुंडर पहुंचिए, धीरे धीरे बाइक चलाइए, आराम से हुंडर पहुंचिए, अपने होटल पर चेक इन करिए और वहां से निकल लीजिए हुंडर के सैंड ड्यून्स के लिए, जहां पर आपको बैक्टीरियन कैमल की सफारी मिलेगी। डबल हम्प कैमल्स हैं वहां पर, इंडिया के इकलौते डबल हम्प कैमल्स हुंडर में ही पाए जाते हैं। तो आप वहाँ पर आराम से जाके कैमल सफारी कर सकते हैं, अपनी शाम वहाँ बिता सकते हैं, फिर वापस अपने होटल जा सकते हैं। डे 3 में हमारे लिए थोड़ा कन्फ्यूजन था, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता था कि मैं आज ही निकल के पेंगोंग पहुँच जाऊँ, क्योंकि मैं चाहता था पेंगोंग मेरा हमेशा आखिरी स्पॉट हो जहाँ मैं विजिट करूँ। तो उस दिन हमारे पास ऑप्शंस थे 3। पहला ऑप्शन था टुटुक, जो कि हुंडर से पड़ता है 80 किलोमीटर्स के आसपास। दूसरा ऑप्शन था मेरे पास पेनेमिक। पेनेमिक पड़ता है अराउंड 60 किलोमीटर्स और पेनेमिक से ही 20-22 किलोमीटर आगे पड़ता है Warshi village. Warshi village Siachen glacier के बेस कैंप के पहले का आखिरी विलेज है जहाँ की लोकल्स का अलाउड है जाना। तो ये 3 ऑप्शन थे जिसमें मैंने चूज़ किया पेनेमिक, जो कि 60 किलोमीटर्स के अप्रॉक्स की जर्नी थी। तो इस दिन भी अगर आप हुंडर से अर्ली मॉर्निंग का मतलब है वही 7-8 बजे तक निकलते हो तो ईजिली आप पेनेमिक जा सकते हो। और पेनेमिक से वापसी में आते हुए पेनेमिक से 2 या 3 किलोमीटर के बाहर पड़ता है याराब लेक। तो याराब लेक आप ईजिली होके ईजिली आप 3 से 4 बजे तक आप वापस हुंडर पहुंच जाओगे। कोई भी थकान की बात नहीं है, बहुत छोटा ट्रिप था ये। तो ये आपका डे 3 का plan है। तो अब बात करते हैं फोर्थ डे की planning की। फोर्थ डे हमारा जो था वो काफ़ी बड़ा था, क्योंकि उस दिन हमारा था मेन अट्रैक्शन पेंगोंग जाने का। तो इस दिन भी हुंडर से पेंगोंग का रास्ता होता है 5 से 6 घंटे का। रास्तों के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा रास्ता, कितने रास्ते हैं वहाँ पर, कौन सा रास्ता 5-6 घंटे में आपको लेके जाएगा। तो हुंडर से पेंगोंग का रास्ता है 5-6 घंटे का। इसको किस तरह plan किया मैं आपको अब बताता हूँ। तो अगर आप नेट पर सर्च करते हो कि इसको किस तरह plan करना है, या जितने भी प्लानर्स ग्रुप्स हैं वहाँ पर इंटरनेट पर अवेलेबल, वो आपको 70% ग्रुप्स हैं जो आपको इस तरह से लेके जाते हैं कि आपको एक दिन लेके आते हैं leh से हुंडर, फिर अगले दिन आपको वो हुंडर से leh लेके जाते हैं, फिर अगले दिन आपको leh से पेंगोंग, फिर अगले दिन पेंगोंग से leh. तो इस पूरे plan में आपका एटलीस्ट एक दिन तो वेस्ट होता ही होता है। तो मुझे ये दिन वेस्ट नहीं करना था, इसलिए मैंने डायरेक्ट हुंडर से पेंगोंग का plan बनाया। और डायरेक्ट हुंडर से पेंगोंग के लिए जो रास्ते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। डायरेक्ट हुंडर से पेंगोंग जाने के लिए 3 रास्ते हैं, 3 या आप इसको 2 रास्ता भी कंसिडर कर सकते हो। पहला रास्ता है या तो आप वापस leh जाओ, leh से होते हुए पेंगोंग आओ, तो वो काफ़ी लंबा रास्ता है। दूसरा रास्ता है कि आप हुंडर से निकल के अगम विलेज तक पहुंचो, अगम से फिर 2 रास्ता जा रहे होंगे। एक रास्ता है जो कि वारीला होते हुए आपको पेंगोंग लेके आएगा, ये भी बहुत लंबा रास्ता है, करीब 10 घंटे या 12 घंटे का होगा, तो ये भी मैं प्रेफर नहीं किया। तीसरा रास्ता जो सबसे छोटा और जो मैंने प्रेफर किया वो रास्ता था अगम से दूसरा वाला कट लेना, जो कि शोयक विलेज ले जाता है। शोयक विलेज पार करके डुरबुक आता है, डुरबुक ही वो स्पॉट है जहाँ पर ये सारे तीनों रास्ते आके मिलते हैं। तो मैंने वो प्रेफर किया शोयक वाला रास्ता, जो कि 5 से 6 घंटे में आपको पेंगोंग पहुँचाता है। और शोयक वाला रास्ता वही रास्ता है जो आज से शायद 3 साल पहले तक कोई भी प्रेफर नहीं करता था, क्योंकि बहुत सन्नाटे वाला रास्ता है, कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं थी वहाँ पर, और शायद रोड्स भी ख़राब थी, लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है। लेकिन मैंने वो प्रेफर किया। तो मैं अब आपको बता दूँ वहाँ की रोड्स काफ़ी अच्छी हो गई हैं, और मई के मंथ में तो कोई भी वाटर क्रॉसिंग, लैंडस्लाइड की भी कोई दिक्कत नहीं थी, और ऐसा भी नहीं था कि पूरे रास्ते में सन्नाटा हो, लोग मिल रहे थे, आर्मी का कैंप था एक जगह पर, तो बिल्कुल बिना सोचे समझे अगर आप बाइक से हैं, कार से हैं, ट्रैवलर से हैं, किसी से भी आप श्योक वाला रास्ता लीजिए, एक दिन वेस्ट मत करिए, उस 5-6 घंटे में पेंगोंग पहुंचिए और बड़े आराम से पहुंचिए, क्योंकि रास्ता इतना सुंदर है कि आपको कई जगह रुकना पड़ेगा फोटोग्राफी के लिए, तो उसमें झिझकिएगा मत, क्योंकि आप सिर्फ 5 घंटे में पेंगोंग पहुंच रहे हैं। और अब आप पेंगोंग जा ही रहे हो तो पेंगोंग तो एक लेक है, तो आप वहाँ पर रुकोगे कहाँ, मतलब आप क्या चीज़ मतलब आप कहाँ पर रुकोगे, कहाँ पर आप स्टे करना चाहते हो। तो पेंगोंग के पास आपको मैं बता देता हूँ कि सबसे पहले आप पेंगोंग जाते हो तो पेंगोंग से 30-40 किलोमीटर पड़ता है टांगस्टे। टांगस्टे वही जगह है जहाँ पर हमने स्टे किया था। अगर आप टांगस्टे में नहीं रुकते हो तो एक और ऑप्शन है, आप 30-40 किलोमीटर टांगस्टे से पेंगोंग का कोई व्यू नहीं है क्योंकि वो 30-40 किलोमीटर दूर है। उसके बाद आगे आता है लुकुंग, फिर आता है स्पैंगमिक, फिर आता है मन, फिर आता है मेरक। इन 4 जगहों पर आप रुक सकते हो, लोग रुकते हैं। पर मैं आपको बता दूं कि अभी जैसा मुझे अपनी ट्रिप पे पता चला कि स्पैंगमिक में कैंपिंग पे बैन लगा दिया गया है, तो ज़्यादातर कैंप्स जो है वो हट चुके हैं, बहुत ही कम कैंप्स हैं जो अभी चल रहे हैं। तो इस रिस्क से बचने के लिए मैं टांगस्टे में ही रुक गया था, जिससे कि मुझे आगे जाके ये ना पता चले कि अब मैं रुक नहीं सकता तो वापस जाके होटल ढूंढना पड़ा टांगस्टे में। तो मैं टांगस्टे में होटल बुक करके ही आगे गया था। तो अगर आप टांगस्टे में भी आप हुंडर से टांगस्टे जल्दी पहुँच जाओगे पेंगोंग से, ऑब्वियसली पेंगोंग आप टांगस्टे में पहुँच के होटल बुक करके सामान वहाँ छोड़ के आप ईजिली राउंड ट्रिप करके उसी दिन में आप शाम तक वापस आ सकते हो, जो कि हमने भी किया। अब बात करते हैं 5वें दिन की। आज हमें निकलना है पेंगोंग लेक से वापस leh के लिए वाया चांगला पास। तो हम जिस टाइम गए थे वो थोड़ा इस साल एक रेयर कंडीशन थी कि इस बार बर्फ़ बहुत गिरी थी, तो चांगला पास में बहुत बर्फ़ थी जिसमें हम फंस भी गए। तो ये केस हमेशा नहीं होते हैं, तो आप इजीली वही एक रास्ता वही है, तो आपको टांगस्टे से निकल के जाना है leh वाया चांगला पास, जो कि फिर से 5 से 6 घंटे का रास्ता है। आप इजीली सुबह जल्दी निकल के leh पहुंच सकते हो चांगला पास होते हुए। वहाँ जाके आप चांगला पास के आगे एक जगह पड़ती है कारू। कारू से एक तरफ को रास्ता leh के लिए है, दूसरी तरफ को रास्ता है मोरीरी लेक के लिए। तो आप वो रास्ता पकड़ के आप जा सकते हो आइस कैफे। आइस कैफे आप इंटरनेट पर सर्च करोगे तो अभी इस टाइम बहुत फेमस है, तो आप आधे घंटे का डे टूर लेके आप जा सकते हो आइस कैफे। फिर वहाँ से आप वापस जाके 1-1.5 घंटे में leh पहुँच सकते हो। leh पहुँच के भी आपके पास टाइम बचेगा, तो वहाँ जाके आप कोई भी मोनेस्ट्री पिक कर सकते हो, कोई भी फेमस मोनेस्ट्री पिक कर सकते हो जहाँ पर आप विजिट करोगे, या तो आप जा सकते हो रैंचो स्कूल जो आपके रास्ते में पड़ेगा। और फिर आखिरी दिन जो हमारा रहेगा उस दिन हम वापस जाएंगे leh से निकल के दिल्ली के लिए। और यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि leh एयरपोर्ट पे सारी flights का जो ऑपरेशन है वो सिर्फ सुबह से अर्ली मॉर्निंग से शुरू होकर दोपहर तक खत्म हो जाता है। दोपहर के बाद कोई फ्लाइट नहीं चलती, क्योंकि वहाँ पर दोपहर के बाद एयर प्रेशर बढ़ जाता है तो फ्लाइट चलाने में दिक्कत होती है। इसलिए आपको अर्ली मॉर्निंग की फ्लाइट लेनी पड़ेगी। आप अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट लो, दिल्ली पहुँचो और आराम से घर में 1 घंटे 1.5 घंटे में पहुँच जाओगे एयरपोर्ट से, और आराम से ऑफिस जाओ, कोई इशू नहीं है। तो ये था हमारा Itinerary planning. अब बढ़ते हैं हम सेक्शन 2 की तरफ, जो कि है एक्सपेंसेस से रिलेटेड। तो सेक्शन 2 जो है वो मेरे उन एक्सपेंसेस के बारे में जो मैं जाने से पहले करना, जो मैंने आपको पहले बताया। इसमें कवर होंगी flights, होटल्स और permit. तो सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रिप के सबसे बड़े खर्चे के बारे में, जो कि है flights. तो जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो शायद सबको पता ही होगा कि leh से दिल्ली, दिल्ली टू leh, leh टू दिल्ली की जो फ्लाइट होती है वो 3000 से शुरू होकर 9000 10,000 तक जाती है। 9000 10,000 ये जो महंगी flights हैं वो जून में जाती हैं, बाकी किसी भी मंथ में इतनी महंगी नहीं होती है। तो आप 3000 से लेकर 10,000 तक की फ़्लाइट होती हैं, जो कि दिसंबर या ठंड के मंथ में 1500 की भी मिलने लगती हैं। ये जहाँ तक है सबको पता होगा। तो मेरा ट्रिप था मई का, मई जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मई वो मंथ होता है जिसमें leh ladakh ओपन भी होता है, लेकिन भीड़ भी कम होती है, तो आप घूम भी सकते हो अगर पहुंच जाते हो, और आप बार्गेनिंग भी कर सकते हो क्योंकि भीड़ कम है। तो मैं गया था मई के मंथ में। मई के मंथ में flights होती हैं 3-3.5 हज़ार रुपये की। तो यहाँ पर यह है कि ऐसा मेरा मानना है, ये मेरा एक्सपीरियंस है कि अगर आप ट्रिप से, अगर आप सब कुछ वहाँ प्लान्ड है, ट्रिप के जस्ट 1 या 2 दिन पहले आप फ्लाइट कराते हो तो फ्लाइट की टिकट सस्ती मिलती है, क्योंकि flights की सीट्स जो है वो बची रह जाती हैं, बची हुई सीट्स को वो थोड़े गिरे हुए प्राइस में उठाते हैं, जिसका फ़ायदा आप उठा सकते हो। और अगर नहीं भी गिरते हैं प्राइसेस तो प्राइस उतने ही रहेंगे जितना आपने 1-1.5 महीने पहले देखा। तो यहाँ पर मेरा ये ट्रिक है कि आप जाने से 1-2 दिन पहले फ्लाइट का टिकट ज़रूर चेक करें, जिसमें आपको सस्ती फ्लाइट मिल जाएगी। अगर नहीं भी मिलती है तो फिर महंगी वाली जो 4-4.5 हज़ार की वो तो थी ही। जो मेरा ट्रिप था वो 8 मई का था और उससे 1-1.5 महीने पहले मैंने जो flights चेक की थी वो थी करीब 4000 या 4200 की। लेकिन मैंने जब मेरी ट्रिप के जस्ट 2 दिन पहले फ़्लाइट चेक की या एक दिन पहले भी चेक करी तो उसी फ़्लाइट का प्राइस था, सेम फ़्लाइट का प्राइस था 3500 रुपये के आसपास का, जिसका प्रूफ है ये। तो ये मेरा बनता है सबसे पहला एक्सपेंस, जो कि सबसे बड़ा एक्सपेंस है। फ्लाइट का एक्सपेंसेस पहुंचता है, जो कि हमारा सबसे बड़ा एक्सपेंस था इतना। तो इस टिकट के अकॉर्डिंग फ्लाइट का जो एक्सपेंसेस है वो पहुंच गया है हमारा 7300। आने जाने दोनों की टिकट इसमें हो गई है। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आप थोड़े और रिसर्च करते हो और आपकी किस्मत और अच्छी रहती है तो ये फ्लाइट आपको ईजिली 6500 तक में मिल जाती है, क्योंकि इन वेबसाइट्स पे अच्छे अच्छे कूपन्स आते रहते हैं, अच्छे अच्छे ऑफर्स आते रहते हैं। तो वो आपकी किस्मत के ऊपर है कि तब कौन सा ऑफर चल रहा हो। बट फॉर now अभी हम मान के चलते हैं कि 7300 रुपये में हमारी दोनों flights हो गई हैं। तो अब बात करते हैं होटल के बारे में, और जैसे जैसे मैं होटल के बारे में बताऊंगा उनकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डिस्प्ले होती रहेगी। बाकी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके भी देख सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन। तो हम डे 1 पहुंचे leh. Leh में हमारा स्टे था ज़ोस्टल। डे 2 हम निकले हुंडर के लिए। हुंडर में हम 2 दिन रुके, जैसे आपको मैंने plan में बताया। तो 2 दिन हमारा स्टे था हॉर्चो गेस्ट हाउस हुंडर में। तीसरे दिन हम पहुंचे पेंगोंग। तो पेंगोंग में हमने पहले से होटल बुक नहीं कराया था, क्योंकि मैं कंफ्यूज था कि कैंप में रुकना है या होम स्टे में रुकना है या होटल में रुकना है। तो टाइम स्टे हमने पहुंच के वहाँ पर होटल बुक कराया। होटल का नाम था होटल पेंगोंग रेजिडेंसी। और लास्ट डे हम फिर वापस आए leh में, हमने फिर से स्टे किया ज़ोस्टल में। तो अब आगे बढ़ते हैं, बताता हूँ इन सबके खर्चे के बारे में। बात करते हैं डे 1 और डे लास्ट जो हमने leh में रुका ज़ोस्टल में। <clears throat> ज़ोस्टल में तो ये रहे हमारे ज़ोस्टल के वाउचर्स। तो आपने इसलिए देख लिया होगा, जो 4 लोगों का स्टे है वो आता है 2398, मतलब 599 रुपये पर हेड only. तो 599 रुपये पर हेड आता है, तो इसको मैं अगर 600 मान लेता हूँ तो डे 1 और डे लास्ट का हमारा टोटल एक्सपेंस हो जाता है 1200 रुपये। 2 दिन का हमारा इसमें होटल कवर हो गया है। और रूम्स आपने मेरे वीडियोस में देख ही लिए होंगे कि किस तरह के थे। होटल्स बहुत औसम था। इसका रूफ, इसमें एक रूफ टॉप रेस्टोरेंट था जिसमें आपको सारे के सारे बढ़िया फूड, जिसमें स्नैक्स में सैंडविच और सैंडविच नूडल्स, चिली पोटैटो, आप कुछ भी ले सकते हो। और मेन कोर्स में चिकन, दाल, रोटी सब कुछ अवेलेबल था। बहुत बढ़िया स्टे था हमारा। यहाँ पर वाईफाई अवेलेबल था, यहाँ पर गर्म पानी अवेलेबल था वॉशरूम्स में, और वॉशरूम्स वगैरह सब कुछ साफ भी थे। और अगर आप हॉस्टल जाते हो तो आपको permit और बाइक की भी इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी, ये लोग खुद अरेंज करा देते हैं। मैं तो अपना खुद बुक करके गया था, मैं आपको आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ। तो 2 दिन का हॉस्टल 1200 रुपये। तो अगले 2 दिन का हमने स्टे बुक किया था हुंडर में, जो कि मैंने आपको बताया और जो गेस्ट हाउस में था। तो ये रहा हमारा वाउचर, ये मैंने बुक किया था makemytrip.com से, जिसमें आप expenses देख पा रहे होगे, जिसमें आपको expenses दिख रहे होंगे 3765 का। तो मैं यहाँ आपको बता दूं कि मेक माई ट्रिप मेरे MMT wallet में कुछ पैसे पड़े होते थे, तो सबके वॉलेट में कहीं ना कहीं प्रमोशनल अमाउंट पड़ा ही होता है, तो वो आप ज़रूर यूज़ करिएगा। तो वो मैंने यूज़ करके ये पहुँचा अमाउंट 3500 मेरे लिए। तो 2 दिन का 3500 था। तो इस एक्सपेंस के हिसाब से अगर आप पर डे आप पर हेड अगर एक्सपेंस निकालोगे 2 दिन का तो आता है 437 के आसपास पर डे का, इंटू 2 करोगे तो 2 दिन का स्टे होता है एक जन का 874 रुपीज़। तो मैं इस होटल के बारे में आपको थोड़ा बताता हूँ कि रूम थे डबल शेयरिंग रूम्स थे, अच्छे स्पेशियस रूम थे, वॉशरूम स्पेशियस था। लाइट की यहाँ थोड़ी दिक्कत है, लाइट हॉस्टल में पूरे 24 घंटे थी, बैकअप अवेलेबल था। यहाँ पर पूरे नुब्रा वैली में ये दिक्कत है, लाइट की थोड़ी दिक्कत है। लाइट आती है शाम को 7 बजे के आसपास, जो कि रहती है रात में 11 या 12 बजे के तक। तो यही था यहाँ पर भी। यहाँ का खाना बहुत अच्छा था। यहाँ का हमारा जो स्टे था वो बिल्कुल भी घर से अलग नहीं था, बिल्कुल लग रहा था कि हम घर में हैं। यहाँ के अच्छी हमारी केयर की गई, यहाँ पर खाना बहुत अच्छा था। और यहाँ भी आपको गर्म पानी पीने के लिए भी अवेलेबल था और वॉशरूम में भी रनिंग हॉट वाटर था। और हाँ, वाईफाई भी था यहाँ पर, लेकिन इसकी स्पीड उतनी ज़्यादा नहीं थी, तो आप काम चलाओ केवल नॉर्मल व्हाट्सएप मैसेजेस करने के लिए, थोड़े बहुत कॉल करने के लिए, वीडियो कॉल करने के लिए भी सही था। अब आगे बढ़ते हैं हमारा तीसरे दिन के चौथे दिन के स्टे के लिए। चौथे दिन का हमारा स्टे जैसे मैंने आपको बताया था हमारा टैंगस्टे में, जो कि था होटल पेंगोंग रेजिडेंसी में। पेंगोंग रेजिडेंसी का आप चाहे वीडियो में भी देख सकते हो। उसका टोटल जो कॉस्ट था हमारा वो था 600 rupees per head per night. 600 rupees में कवर हो रहा था हमारा ब्रेकफास्ट, जिस दिन पहुँचे उस दिन का डिनर, जिस दिन निकलना उस दिन का ब्रेकफास्ट, ये सारा कवर होकर 600 पर डे एक्सपेंस होते हैं पर हेड। तो टांगस्टे का हमारा स्टे हुआ 600 पर हेड। और टांगस्टे होटल के बारे में बता दूँ मैं, हम लोग ने यहाँ पर इंटेंशनली एक बड़ा रूम लिया था जिसमें 6 लोग आपस में साथ में रुक सकते थे। तो उसमें यहाँ पर 3 बेड्स और 3 गद्दे नीचे लगाए हुए थे। एकदम कंफर्टेबल स्टे था, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हाइट थोड़ी ज़्यादा है, ठंड थोड़ी ज़्यादा है, ऑक्सीजन थोड़ी कम है, तो ये ध्यान रखिएगा। वाईफाई यहाँ पर नहीं था। इलेक्ट्रिसिटी का यहाँ पर भी वही हाल था कि शाम को 7 बजे के आसपास आती है, रात में 12 बजे के आसपास फिर चली जाती है। तो ये इतना टाइम आपके पास पर्याप्त होता है अपने सारे गैजेट, सारे गोप्रो, सारे पावर बैंक, सारे लैपटॉप्स वगैरह चार्ज करने के लिए वापस। फिर अगले दिन हम वापस leh चले गए, जिसका एक्सपेंस मैं हॉस्टल में ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। तो ये यहाँ पर खत्म होता है हमारे स्टे की एक्सपेंसेस की बात है, जहाँ का टोटल पहुँचता है। 2 दिन का हॉस्टल का स्टे था 1200 रुपये का, हॉर्चो गेस्ट हाउस का हमारा 2 दिन का स्टे था 874 का, और टांगस्टे में था हमारा स्टे 600 रुपये का पर हेड, जिसमें कि इंक्लूडेड था ब्रेकफास्ट और डिनर, जो कि टोटल हो गया है flights के 7300 मिला के इतना। तो अभी एक्सपेंसेस पहुंच चुके हैं 9974, जिसमें कवर हो गए हमारा स्टे एंड flights, जो कि मेरे ख्याल से ट्रिप की सबसे महंगी चीज़ें थीं। अब बढ़ते हैं आगे, जो कि हमारा तीसरा पार्ट था पहले सेक्शन का, जो है permit, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो अगर आपको लगता है कि permit के लिए आपको पहले leh जाना पड़ेगा, वहां पर जाके आप बोलोगे कि मुझे permit चाहिए, आपको permit मिलेगा, आप पेमेंट करोगे, उसमें स्टैंप लगेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप आराम से घर में बैठे permit बुक कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो। यहाँ से केवल आपको प्रिंट आउट लेके जाने पड़ेंगे, वहाँ पर सिर्फ सील लगवानी पड़ेगी, आपका permit हो जाएगा। तो मैं अब आपको अगले कुछ मिनट्स में बताऊंगा step by step process permit लेने का।
ये रहा हमारा permit और ये रही हमारी पेमेंट रिसीट, जिसमें आप इजीली देख पा रहे होंगे कि 4 लोगों का permit है जो कि 1920 रुपीज़ का है, जो कि पर हेड आता है 480 रुपीज़ only. तो मैं वो यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो अब आप सीख चुके हैं कि permit कैसे लेना है, होटल कौन सा बुक कराना है, flights कैसे करानी है। तो आप टोटल एक्सपेंसेस जोड़ लेते हैं। पीछे के हमारे स्टे और फ्लाइट का हमने जोड़ दिया था, उसमें हम 480 रुपये permit के और ऐड करते हैं, जो टोटल पहुँचता है 10,454 रुपये। तो अब आगे बात करते हैं हम अपने अगले सेक्शन की, जो है कि सेक्शन 3, जिसमें हम बात करेंगे अपने फूड एक्सपेंसेस के बारे में। तो फूड एक्सपेंसेस डे 1 से लेकर डे 6 तक के कवर होंगे और दिल्ली से निकल के वापस दिल्ली आने तक का कवर होगा। तो डे 1 की अगर मैं बात करूँ तो आप अर्ली मॉर्निंग दिल्ली से निकलते हो एयरपोर्ट के लिए, जो कि आप घर से कुछ ना कुछ खा के ही निकलोगे। अपने साथ ज़रूर ड्राई फ्रूट्स वगैरह कुछ रख लीजिएगा, थोड़ा बहुत स्नैक्स ले लीजिएगा जो कि आगे बहुत काम आने वाले हैं। तो डे 1 हम यहाँ से निकल के नोएडा से निकल के दिल्ली पहुँचे, दिल्ली से हम निकल के leh पहुँचे, leh में हम जोस्टल जब पहुँचे तो हमें लग गई बहुत तेज़ भूख। तो उसके हम रूफटॉप रेस्टोरेंट में गए, जहाँ हमने खाए नूडल्स, चिली पोटैटो और शायद सैंडविच भी थे। तो हम सब 6 लोगों ने आराम से खाए, जिसका पर हेड कॉस्ट पड़ा सिर्फ 150 रुपीज़ और खाना था बहुत टेस्टी। फिर वहाँ से हम बाइक लेके जब मैग्नेटिक हिल निकले, मैग्नेटिक हिल हम करीब 4-5 बजे के आसपास पहुँचे थे। वहाँ हमें फिर भूख लगी मैग्नेटिक हिल में। वहाँ पर ही एक कैफ़े है जहाँ हमने चाय ली और मैगी खाया, जिसका पर हेड कॉस्ट आ रहा था 100। और फिर जब हम वापस अपने होटल पहुँचे तो उस दिन हम शाम को निकल गए थे leh मार्केट के लिए। तो हमने वहीं पर डिनर किया हमने वहाँ पर, मैं रेस्टोरेंट का नाम भूल गया, वहाँ पर आराम से रेस्टोरेंट में बैठ के उन्होंने खाना खाया, जिसमें पनीर, दाल, रोटी वगैरह सब कुछ था, जिसका पर हेड कॉस्ट आया था 120 रुपीज़ only. तो अगर आप सब चीज़ जोड़ दो, हमारा डे 1 का एक्सपेंस, फूड एक्सपेंस होता है 370 का। तो अब बात करते हैं डे 2 के एक्सपेंसेस के बारे में। डे 2 में हम, जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग यहाँ से leh से हुंडर के लिए निकल रहे थे, तो यहाँ पर हम जब ब्रेकफास्ट करने गए हॉस्टल में, तो हॉस्टल में हमें मिला सैंडविच और चाय। तो वहाँ पर हमने सैंडविच खाए भी और थोड़े बहुत सैंडविच पैक भी कर लिए अपने ट्रिप के लिए, जिसका पर हेड कॉस्ट और इस टोटल का हमें पर हेड कॉस्ट पड़ा 100 रुपीज़ के आसपास। और जो हमने वहाँ सैंडविच पैक किए थे वो हमारे लिए काम आए जब हम रास्ते में थे, हमें भूख लगी दोपहर में हुंडर जाते टाइम, वो हमने वहाँ पर खाए। फिर हम पहुँच गए अपने Hunder guest house. Hunder guest house का एक फूड एक्सपेंसेस का एक फिक्स प्राइस था जो कि 350 रुपीज़ पर हेड था। उसमें कवर होता था ब्रेकफास्ट और डिनर। तो हमारे 2 ब्रेकफास्ट और 2 डिनर कवर हो रहे थे अगले। और इसमें ब्रेकफास्ट और डिनर की कोई लिमिट नहीं थी, आप जितना खा सकते हो खा सकते हो, और आप चाहो तो पैक भी कर सकते हो उसको अपने बाइक जर्नी के लिए, तो वही हमने भी किया। तो डे 2 का टोटल फूड एक्सपेंस पहुंचा 350 प्लस 100 रुपये, 450 रुपये। डे 3 का ब्रेकफास्ट, जो डे 3 का ब्रेकफास्ट था वो हमने वहीं पर बैठ के खाया और थोड़ा बहुत पैक किया, क्योंकि आज हम जाने वाले थे पैनामिक की तरफ। तो वो जो हमने पैक किया वो एज यूजुअल फिर वहाँ पर काम आया। जब हमें भूख लगी दोपहर में हमने वहाँ पर वो पराठे खाए जो पैक करके ले गए थे। वहाँ से हम जब वापस लौटे तो फिर से हमारा डिनर वही 350 रुपये में कवर हो गया था। तो इस दिन का टोटल एक्सपेंस सिर्फ 350 रुपये होता है और अभी हमारा इसमें नेक्स्ट डे का ब्रेकफास्ट बचा ही हुआ है। तो अब बात करते हैं डे 4 की। डे 4 का ब्रेकफास्ट इसी में पीछे कवर हो चुका है उसी 350 रुपये में। तो यहाँ पर हम फिर से खाया हमने और थोड़ा और बाकी का थोड़ा बहुत हम फॉइल में कवर करके अपने साथ ले गए। फिर जब हम श्योक पहुँचे तो वहाँ पर एक छोटा सा ढाबा था जहाँ हमने मैगी और चाय ली, जिसका टोटल एक्सपेंस पड़ा हमें 50 रुपये only. और जो हम साथ में पैक करके ले गए थे वो भी हमने वहीं बैठ के आराम से खाया, कोई दिक्कत नहीं। फिर जब हम पेंगोंग लेक पहुँचे तो पेंगोंग लेक में वहाँ पर ही कुछ ना कुछ छोटे मोटे कैफ़े हैं, हम वहाँ गए, हमने वहाँ पर नूडल्स मोमोज वगैरह खाए जिसकी क्वालिटी थी बहुत ख़राब और जिसका पर हेड कॉस्ट था 60 रुपीज़। तो अब जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि पेंगोंग रेजिडेंसी का 600 रुपये में ब्रेकफास्ट और डिनर सब कुछ इंक्लूडेड था। इस दिन हमारा डिनर का कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं था और डिनर काफ़ी अच्छा था। तो डे 4 का टोटल कॉस्ट पहुँचता है 60 रुपये प्लस 50 रुपये, 110 रुपये। डे 4 का ब्रेकफास्ट भी हम पहले ही कवर कर चुके हैं होटल कॉस्ट में। तो यहाँ पर हम ब्रेकफास्ट किया हमने यहाँ पर, और यहाँ से हमने ब्रेकफास्ट पैक भी कराया और साथ में कुछ गर्म पानी की बॉटल्स नहीं, क्योंकि अगली जर्नी हमारी होने वाली थी टोटली बर्फ के भरे रास्तों में और हाथ में लगती है बहुत ठंड, तो गर्म पानी को बहुत काम भी आया। तो इस दिन हमने दोपहर में जो पैक कराया था वही खाया, लेकिन हमें फिर से भूख लगी तो हमारे जो स्नैक्स के पैकेट और ड्राई फ्रूट्स के पैकेट लेके आए थे उसके ही भरोसे हम थे, तो वही हमने खाया जो कि सफिशिएंट था हमारे लिए। उसके बाद हम लोग पहुँचे leh और वापस हमने हॉस्टल में जाके डिनर किया जो कि जिसका टोटल कॉस्ट है 150 रुपीज़, जिसमें इंक्लूडेड था चिकन भी। और अगले दिन हम जब निकले leh से दिल्ली के लिए, तो leh में क्योंकि हम लोग मॉर्निंग ही निकल गए थे तो हमने जूस के पैकेट जूस, तो हमने वहाँ पर जूस लिया जिसका टोटल कॉस्ट था 20 रुपीज़। तो ऊपर का सारा टोटल जोड़ने पर होता है 1450। और इसमें अगर आप कॉस्ट ऐड कर दो थोड़े बहुत स्नैक्स की और वाटर बॉटल जो आप खरीदोगे, वैसे तो आपको ज़्यादा खरीदनी पड़ेगी क्योंकि आप अपने होटल से लेके निकलोगे और होटल से लेके निकलिएगा, तो अगर आप 150 रुपीज़ और भी जोड़ दो तो टोटल फूड एक्सपेंसेस पहुँचता है 1600 रुपये पर हेड। तो अगर अपन कंपाइल करते हैं तो ऊपर के दो चीज़ों का कॉस्ट पहुंचा था 10,454 और हमारा फूड एक्सपेंस पहुंच गया 1600 रुपये। तो अगर इसको हम ऐड करते हैं तो पहुंचता है 12,054 रुपये। तो हम अभी अप्रॉक्स लेके चलते हैं 12,000 रुपये। तो 12,000 रुपये में हमारा फ्लाइट, होटल, permit और फूड एक्सपेंसेस कवर हो चुके हैं। अब बढ़ते हैं आगे। तो अब हम बढ़ते हैं अगले सेक्शन के लिए जो कि कतई इंपॉर्टेंट है, जो कि कवर करेगा bikes एंड फ्यूल को। तो bikes का सबसे पहले कि आपको bikes लेनी कहाँ से है, तो जब आप मेन मार्केट leh में जाओगे तो आपकी नज़रों से bikes की शॉप बच नहीं पाएंगी। बहुत सारी bikes की शॉप हैं, आपको सिर्फ कंडीशंस देखनी है बाइक की, आप कहाँ सेटिस्फाई होते हो वो देखना है। तो मैं अभी आपको एक चीज़ बताता हूँ, क्योंकि हम मई मंथ में गए थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया उस दिन उस टाइम भीड़ कम होती तो आप बार्गेनिंग अच्छी कर सकते हो, जो कि हमने भी की।
लेकिन आपने इंटरनेट में पढ़ा होगा कि ladakh के बाइक यूनियन की प्राइसेस है जो वो फिक्स होते हैं, इसमें कुछ भी बार्गेन नहीं हो सकता है। तो वो मेरे ख्याल से शायद पीक सीजन के लिए होते हैं, क्योंकि वहाँ पर हमें जब मैं मई में गया तो अच्छे खासे कम रेट्स में बाइक मिल रही थी, जो कि आपने मेरे वीडियोज़ में देखा भी होगा। आपने मेरे वीडियो में देखा भी होगा कि मैंने हिमालयन के लिए 1400 रुपये पर डे में उसको कन्विंस कर लिया था। अगर हिमालयन 1400 है तो बाकी की बुलेट्स जो है नीचे 1200 रुपये की मिल रही थी। बट फिर हमने जो bikes ली वहाँ पर हमने हिमालयन 2000 की ही ली और बुलेट क्लासिक जो थी वो हमें पड़ी 1600 रुपये की। लेकिन उसमें सब कुछ इंक्लूडेड था, एसेसरीज, जिसमें एसेसरीज में था हमारा बाइक का carrier, bungee cords, gloves, knee guard, helmet, सब कुछ इसमें कवर था। तो अगर आप हिसाब एक तरह से लगाओ, कैरियर हमें मिलता है 100 रुपये पर डे, हेलमेट का 100 रुपीज़ डेली, ग्लव्स का 100 रुपीज़ डेली, नी गार्ड्स का 100 रुपीज़ डेली, एल्बो गार्ड्स का 100 रुपीज़ डेली। तो अगर आप ये सारे खर्चे लगाओ तो वो बाइक का इफेक्टिव प्राइस हमें पड़ा 1500 रुपये डेली। अगर आप एसेसरीज़ को हटा दो तो 1500 रुपये डेली के आसपास ही वो पड़ती है। और जहाँ की हमने पीछे भी पूछ लिया था, 1400 रुपये 1500 रुपये में ईजिली बाइक मिल रही थी। लेकिन हमने यहाँ पर बाइक इसलिए प्रेफर की क्योंकि ये बाइक से एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में, इसमें नंबर भी नहीं पड़ा हुआ था, टेम्परेरी नंबर्स थे, टायर्स बहुत अच्छे थे। तो अगर आप जाते हो थोड़ा बहुत बाइक की कंडीशन से कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हो तो आपको ईजिली ये 1400 रुपये में बाइक मिल जाती है। जैसा आपने देखा कि 1500 रुपये में तो हमें भी मिल गई और 1400 रुपये में लोग कन्विंस भी हो रहे थे। तो 1400 रुपये में बाइक का लगाता हूँ, 1400 रुपये में हिमालयन कवर हो रही है। तो डे वन में क्योंकि हम 2 बजे के बाद पहुंचे थे तो डे वन काउंट होता है आधा और अगले 4 दिन पूरे काउंट होते हैं। तो अगर 4.5 दिन का हिसाब लगाऊं मैं 1400 के हिसाब से तो बाइक का टोटल एक्सपेंस पहुंचता है 6300 रुपीज़। और क्योंकि बाइक में 2 लोग बैठ रहे हैं तो इसको अगर आप आधा कर दो तो पर हेड बाइक का एक्सपेंस है 3150 only. तो एक बार मैं फिर आपको बता दूं कि ये जो एक्सपेंस यहाँ पर लिखे हुए हैं ये हैं हिमालयन के, और हिमालयन जो है वो सबसे कॉस्टली बाइक है रेंट के मामले में भी, खरीदने के मामले में भी। तो अगर आप क्लासिक या बुलेट में जाते हो तो आप इसमें और 100-200 रुपये ईजिली कम कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं हम फ्यूल की। तो फ्यूल आपको यहाँ पर पूरी इस जो मैंने plan बनाया उसमें आपको 2 जगह फ्यूल स्टेशन मिलेंगे। पहला मिलेगा leh में, दूसरा मिलेगा डिस्किट में, और आपको दोनों जगह बाइक भरवानी पड़ेगी क्योंकि इसके अलावा और कहीं फ्यूल है नहीं। leh में पेट्रोल का कॉस्ट था 81 या 82 रुपये पर लीटर के आसपास, और डिस्किट में पेट्रोल का प्राइस है 85 रुपीज़ पर लीटर। तो पेट्रोल का एवरेज प्राइस मैं मान के चलता हूँ 83 रुपीज़ के आसपास। तो हमारा जो फर्स्ट डे था उसकी जर्नी टोटल थी 75 किलोमीटर्स की। सेकेंड डे की टोटल जर्नी थी 125 किलोमीटर्स के आसपास की। डे 3 था अप्रॉक्स 150 किलोमीटर्स का। डे 4 में हमने थोड़ी ज़्यादा बाइक चलाई, उसमें 225 किलोमीटर्स के आसपास था। डे 5 पर अगर हम leh पहुंचते तो ये आता 140 किलोमीटर्स के आसपास। तो टोटल किलोमीटर्स होते हैं 715 किलोमीटर्स। फ्यूल का एवरेज प्राइस है 83 रुपीज़ पर लीटर, और हिमालयन की जो ABS bike थी उसका एवरेज कंपनी बताती है 35 किलोमीटर्स पर लीटर, लेकिन हम मान के चलते हैं 30 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से।
तो टोटल फ्यूल इसमें लगना चाहिए था 23 लीटर्स का। आप मैथमेटिक्स आप लगा सकते हो, 23 लीटर्स में फ्यूल लगना चाहिए इस पूरे 715 किलोमीटर के लिए। हिमालयन के टैंक में 14-15 लीटर के आसपास पेट्रोल आ जाता है और हमने इसमें पेट्रोल डलवाया दो बार, जिसकी टोटल कैपेसिटी पेट्रोल की थी करीब 26 लीटर के आसपास हमने इसमें पेट्रोल डलवाया। तो अगर आप 26 लीटर को 83 पेट्रोल कॉस्ट से मल्टीप्लाई करते हो तो पेट्रोल का टोटल कॉस्ट आता है 2158, जो कि दो में डिवाइड होके हो जाता है 1079 रुपीज़ only. इसको हम मान लेते हैं कि 1100 रुपये पर हेड फ्यूल का कॉस्ट है। तो इस पूरे सिनेरियो में आपको जेरी can में पेट्रोल लेने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप उसको ज़रूर लीजिएगा क्योंकि कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है, किसी और को ज़रूरत पड़ सकती है। तो 1-2 लीटर आप बाइक में ना डलवा के 1-2 लीटर आप जेरी can में लेके चलिए, ईजिली आपका ट्रिप पूरा सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। तो बाइक और फ्यूल अगर दोनों का मैं एक्सपेंस जोड़ता हूँ तो टोटल आता है 4250 रुपीज़। तो इसको अगर मैं ऊपर के सेक्शंस के टोटल में ऐड करूँ जो कि 12,054 रुपये आ रहा था, जिसको हमने 1200 लिया था, तो अगर मैं इस खर्चे को भी इसमें जोड़ देता हूँ तो टोटल पहुंचता है 16,250। तो अभी तक हमने लगभग लगभग सारे के सारे खर्चे इसमें कवर कर दिए हैं और आपका टोटल एक्सपेंस आ रहा है 16,250। जैसा कि मैंने बताया था कि मैं आप 17,000 से कम का आपको बताऊंगा और इसमें ये हमारा टोटल खुद का एक्सपीरियंस है जो हम एक्चुअली करके आए हैं और जिसमें मैं आपको प्रूफ्स भी दिखा रहा हूँ और आप मेरे वीडियोज़ भी देख सकते हो कि इस खर्चे में हमने किस क्वालिटी की ट्रिप की है। इसमें थोड़े बहुत और खर्चे बाकी हैं जो कि अगला सेक्शन है हमारा, जो कि Other Expenses का है। Other Expenses में मैं पहले बात करूंगा टैक्सी की, क्योंकि आप जब नोएडा से निकलते हो दिल्ली के लिए आपको टैक्सी चाहिए, leh से पहुंचते हो होटल के लिए आपको टैक्सी चाहिए। सेम चीज़ आप जब आते हो होटल से leh के एयरपोर्ट में वापस, फिर नोएडा दिल्ली एयरपोर्ट से नोएडा आते हो तो आपको टैक्सी चाहिए। तो मैं वो कॉस्ट भी अगर इसमें ऐड कर दूं तो leh की टैक्सी का टोटल कॉस्ट आता है 500 रुपये एक तरफ का, जो कि 4 लोग हम लोग बैठे हुए थे, 4 लोग में डिवाइड होकर वो बनता है 125 रुपीज़ पर हेड, जो कि दो बार हमने टैक्सी की, जो कि बनता है 250 रुपीज़ पर हेड। और अगर दिल्ली की टैक्सी का मैं कॉस्ट 600 भी ले लूँ एक तरफ का, तो पर हेड आता है 150 रुपये, जो कि दो बार का बनता है 300 रुपये। तो ऊपर का 250 और नीचे का 300 जोड़ने पर टैक्सी का टोटल खर्चा होता है 550 रुपये। तो अब हमारा टोटल खर्चा सब कुछ कवर होने के बाद पहुंचता है 16,250 प्लस 550, जो कि होता है 16,800 रुपये। इसमें अगर मैं डिस्किट मोनेस्ट्री की एंट्री फी जो कि 30 रुपये थी, हुंडर सैंड ड्यून्स की एंट्री फी जो कि 10 रुपये थी, वो भी ऐड कर दूँ तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, 17,000 तब भी नहीं पहुँचता है और आपकी ट्रिप हो जाती है बहुत अच्छे से कंप्लीट। तो अगर आपने हमेशा सुना होगा कि अगर आपको leh ladakh जाना है तो 30,000 रुपये 50,000 रुपये अपने अकाउंट में रखने पड़ेंगे, तो ये इसको बिल्कुल भूल जाइए। इस मेरे video को फॉलो करके आप ईजिली 17,000 रुपये में आप leh ladakh का ट्रिप करके आ सकते हो। और अगर आप जून वगैरह में जाते हो या आपको फ्लाइट के टिकट्स इतने सस्ते नहीं मिलते हैं, आपको बाइक सस्ती नहीं मिलती, तो मैं कहता हूँ अगर आप उसमें 5,000 रुपये भी एक्स्ट्रा जोड़ लेते हो तो 22,000 रुपये में भी आप आराम से बिना किसी टेंशन के, बिना किसी ट्रिक्स के आराम से leh ladakh का ट्रिप करके आ सकते हो। उसमें 30-35 हज़ार रुपये मतलब 15,000 रुपये एक्स्ट्रा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो पर मैं चाहता हूँ कि आप 17,000 रुपये में ही करके आओ।
तो मैं इस video में कुछ ज़्यादा डिटेल में घुस गया। रीज़न था ये कि जब मैं जा रहा था तो मुझे चाहिए था ऐसे डिटेल्स जो मुझे किसी ब्लॉग में नहीं मिले, तो मुझे लगा कि मैं एक ब्लॉग ऐसा डालूंगा जिसमें एक एक चीज़ with proof with total details के साथ मैं किसी को बता पाऊँ, सबको बता पाऊँ, सब ईजिली सस्ते में जा पाएँ। इसलिए मैंने ये सेक्शन पूरा डिटेल में बनाया। अगर आपको कहीं भी कुछ भी सेक्शन ऐसा लगता है कि मैंने शायद आपके हिसाब से गलत बताया है या वो प्रूफ आपको गलत लगते हैं, जो भी आपको लगता है आप कमेंट सेक्शन में आइए, मुझे बताइए, मैं उसमें ज़रूर आपसे बात करूँगा। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, आपको वाकई में लगा कि हाँ ये हो सकता है अभी, तो एक शेयर, एक सब्सक्रिप्शन बनता है। इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी, मैं और वीडियोस बनाऊंगा जिसमें आपके और भी ट्रिप्स जो हैं वो सस्ते में हो सकते हैं। अभी मैं आगे बढ़ता हूँ, अभी एक्सपेंसेस का सेक्शन खत्म हो गया है, तो अभी मैं आगे बढ़ता हूँ उन चीज़ों के बारे में जो कि आपको लेके जानी है leh ladakh. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डायमॉक्स। डायमॉक्स की गोली ज़रूर लीजिए जो आपको हाइट्स पर जाने के पहले खानी है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं ये बता रहा हूँ उस पर्सपेक्टिव से जब आप बाइक से जा रहे हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है बंजी कॉर्ड। बंजी कॉर्ड एक इतनी लंबी सी रस्सी होती है जिसमें दोनों तरफ हुक होते हैं जो कि स्ट्रेचेबल होती है, वो कॉर्ड काम आती है बैग बांधने के। दूसरी चीज़ जो आपको रखनी है इंपॉर्टेंट वो है राइडिंग ग्लव्स। जो बाइक चला रहा है वो राइडिंग ग्लव्स रखेगा, और ठंड वाले ग्लव्स दोनों लोगों को रखना है। अगर वो वाटर प्रूफ है तो और अच्छा, क्योंकि ठंड बहुत पड़ने वाली है वहाँ पर। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि है रेनकोट। बारिश का कोई भरोसा नहीं है वहाँ पर, किसी भी मौसम में हल्की फुल्की होती है, पर अगर हल्की फुल्की भी हुई तो आपको रुकना पड़ सकता है। इससे बेटर है कि आप रेनकोट लीजिए जिससे कि आपको ट्रिप में कहीं रुकना ना पड़े, आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो अब अगर रेन की बात कर ही रहे हैं तो आप अपने सारे बैग्स के लिए एक रेन कवर ले लीजिए। बड़े बैग के लिए रेन कवर आपको डिकैथलॉन में मिल जाएगा, छोटे बैग के लिए रेन कवर आपको अमेजोन पर मिल जाएगा। मोबाइल के रेन पाउच आते हैं इतने इतने जो कि मोबाइल के साइज़ के ही होते हैं, आप उसमें ईजिली अपने मोबाइल को रख सकते हो, पानी में यूज़ भी कर सकते हो। और वाटरप्रूफ शूज़ ऑप्शनल हैं, मैंने लिए हुए थे क्योंकि अगर कहीं मुझे चलना पड़ा पानी में तो तुरंत मेरे पैर ना भीग जाएँ, इसलिए मैंने वाटरप्रूफ शूज़ भी लिए थे। ऑप्शनल है, आप भी ले सकते हो। तो ये जितना भी आपका कपड़ा और थोड़े बहुत और आपके कपड़े शूज़ वगैरह जितने भी हैं वो आपके एक बड़े बैग में आ जाते हैं दो लोगों के बड़ी ईजिली, क्योंकि आपको वहाँ जाके बहुत सारे ड्रेसेस चेंज नहीं करने, क्योंकि आप ऊपर जैकेट ही पहनने वाले हो, तो वो बड़े बैग में आ जाते हैं ईजिली। और आप एक छोटा बैग जरूर साथ में रखना जिसको आप अपने कंधे पर लटकाओगे, उसको बांधोगे नहीं, उसमें रखेंगे आप गैजेट्स जिसमें होंगे पावर बैंक, कैमरा, गोप्रो, जो भी आप रखना चाहते हो, क्योंकि जो फ्रिक्वेंटली आपको बार बार निकालना पड़ सकता है। अब बात करते हैं वहाँ के मोबाइल नेटवर्क की। मोबाइल नेटवर्क का मैं बता दूँ आपको कि अगर आप दिल्ली से जा रहे हैं, आपके पास पोस्ट पेड नहीं है, तो आपका किसी भी पॉइंट पर कोई भी नेटवर्क नहीं आएगा leh ladakh में। अगर आपके पास पोस्ट पेड कनेक्शन है, जैसा कि मेरे पास था एयरटेल का पोस्ट पेड था, तो leh सिटी में आपका काम करता है एयरटेल का पोस्ट पेड बाहर का, BSNL का, जियो का, तो ये तीन पोस्ट पेड आपका काम करेगा वहाँ पर। इंटरनेट के बहुत कम चांसेस चलने के, पर नेटवर्क्स आएंगे। लेकिन अगर आप चाहते हो, लेकिन सिर्फ leh सिटी में ही नेटवर्क आएंगे। अगर आप निकलते हो बाहर leh सिटी के तो आपको ना तो नुब्रा में नेटवर्क आएगा ना पेंगोंग में नेटवर्क आएगा। अगर आप चाहते हो कि आपको वहाँ भी नेटवर्क कवरेज बना रहे तो आपको सजेशन मैं ये दूंगा कि आप leh पहुँच के सबसे पहला काम सिम खरीदने का कर लो, क्योंकि मे भी उसको टाइम लगे एक्टिवेट होने में।
तो यहाँ पर ऑलमोस्ट मैंने सारे सेक्शन कवर कर लिए हैं। तो अगर आपको कहीं भी लगता है कि मैंने आपको कोई चीज़ नहीं बताई है या आप और कोई चीज़ जानना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो मुझे, और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल जो कि ये है उस पर आके मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। विद इन 1 our मैं आपको रिप्लाई करूँगा, हर चीज़ का आपका क्वेरी सॉल्व करूँगा। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो please please like, share, comment and subscribe. और जब तक कि हम अगली video में आते हैं तब तक के लिए गुड बाय।